हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल में आप सभी का। तो आज हम बनाएंगे kaunch ki sabji. तो इसे आज इस video में हम इसे बनाना, इसका छिलका निकालना आज हम यही सीखेंगे। तो चलिए आज हम kaunch ki sabji बहुत ही टेस्टी लगती है, अंदरूनी शक्ति बढ़ाती है। तो इसको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। ब्लैक कलर का 500 ग्राम कौंच ले लिया है, इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद इसमें आलू भी लेंगे। आलू की क्वांटिटी आप बढ़ा भी सकते हैं। तो आप इसे कुकर या कढ़ाई में भी बॉयल कर सकते हैं। ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, थोड़ा ही बॉयल करना है कि उबल से जाए, टूटे फटे नहीं। तो बॉयल हो चुके हैं। अब चलिए हम इसका छिलका निकाल लेते हैं। तो छिलका देखते हैं कैसे निकालते हैं। सब्जी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। पहले तो मैं इस सब्ज़ी को खाई भी नहीं थी, लेकिन एक बार मार्केट में अवेलेबल था तो घर ला के बनाया तो बहुत ही स्वादिष्ट लगी ये सब्ज़ी। तो इस तरीके से इसका छिलका निकाल लेंगे। इसके अंदर का पार्ट एक थोड़ा सा हार्ड होता है वाइट कलर का, ये खाने में थोड़ा खाने के साथ निकालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पहले निकाल देंगे तो ये पीसेस टूट जाएंगी। तो मैं ज़्यादा ये खाने के साथ ही रखूँगी, निकलेगा। तो इस तरीके से सारी सब्जी छिलका निकालिए। अब मसाला तैयार करते हैं। लहसुन, एक प्याज, हरी मिर्च की जगह आप लाल मिर्च भी ले सकते हैं, और साबुत काली मिर्च, जीरा, साबुत धनिया सब ऐड करके पेस्ट बना लेंगे। अब आलू जो लिया था इसको कट कर लेते हैं, छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे इसको। और ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही पुराने ज़माने से बनती है। तो अब एक कढ़ाई में तेल डालेंगे। थोड़ा तेल डाल के उसमें हम सारे आलू को फ्राई कर लेते हैं इस तरीके से। आप यहाँ पे कौंच को भी फ्राई कर सकते हैं, पर ज़्यादा आलू को ही फ्राई करें, इससे ही टेस्ट अच्छा आएगा। तो थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है इसको। तब हमारे सारे आलू फ्राई हो चुके हैं, इसको साइड में रख लेंगे। थोड़ा तेल और डालेंगे कढ़ाई में और मेथी डाल के और साबुत तेज़पत्ता, साबुत लाल मिर्च डाल के चटका लेंगे। और इसमें थोड़ा सा सरसों डाला है, राई और करी पत्ता, इससे टेस्ट और अच्छा आता है। तो अब तड़के के लिए प्याज कट किया है, प्याज भी ऐड कर देंगे। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो अब चलते हैं हमारे जो पेस्ट तैयार किया था मसाला, उसको ऐड कर देंगे। एक स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। अब इसको पका लेंगे जब तक ऑयल ना रिलीज होने लगे मसाले से। तो इसको मीडियम फ्लेम पे हमको पका लेना है। अब लगभग मसाला पक चुका है, ऑयल इससे तेल छोड़ने लगा है, कढ़ाई छोड़ने लगा है मसाला। तब इसमें हम कौंच और आलू को ऐड करके मिक्स कर लेंगे।
आप इस तरीके से बनाएंगे तो सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो इसमें ठंडा पानी नहीं, गर्म पानी डालेंगे तो ताकि इसका टेम्परेचर मेंटेन रहे। और इसमें मैं आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ, जो आप डेली खाने में यूज करते हैं वही यूज कर सकते हैं। तो टेस्ट बढ़ जाएगा, अच्छा आएगा। और स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड कर देंगे और इसको एकदम स्लो फ्लेम पे पंद्रह बीस मिनट तक पका लेंगे और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। धीमी आंच पे पकने के बाद हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। video पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.